जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, पिछले साल से ही आप लोग इंडियन आर्म फोर्सेस के मॉडर्नाइजेशन के कई सारे खबर सुने होंगे, जिनमें नया हथियारों को परचेस करने के साथ साथ पुराने हथियारों को अपग्रेड करना और उसे नया जनरेशन के वॉरफेयर के लिए तैयार करना जैसे घटना शामिल है। और अब फ्यूचर के रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए इंडियन आर्म फोर्सेस की तरफ से दो महत्वपूर्ण हथियारों का अपग्रेडेशन किया जा रहा है। आज के इस वीडियो के सबसे पहले हिस्से में मैं आप लोगों को आर्म फोर्सेस के यही अपग्रेडेशन के बारे में बताऊंगा, जबकि वीडियो के दूसरे हिस्से में इंडिया के Tejas को लेके दो नया खबर के बारे में बताऊंगा, जिनमें Indian Air Force के अलावा कुछ अन्य देशों के तरफ से भी इन Tejas एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेके इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, इंटरनेशनल जरूरत को देखते हुए Indian Air Force के ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के फ्लीट को नया आधुनिक और उन्नत मात्रा के सैटेलाइट ट्रैकिंग सिस्टम से लैस किया जाएगा। हाल ही में खबर मिला है कि Indian Air Force के इन ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों को ट्रैक और इसके पाथ को मॉनिटर करने के लिए एक नया सैटेलाइट ट्रैकिंग सिस्टम का डेवलपमेंट किया गया है, जो ट्रेडिशनल कम दर्जे के ग्राउंड ट्रैकिंग सिस्टमों को रिप्लेस करेगा। दोस्तों, ये नया ट्रैकिंग सिस्टम का नाम है ऑटोमेटिक डिपेंडेंट सर्वेलेंस ब्रॉडकास्ट या फिर एडीएसबी। इन सिस्टमों को प्राइमरीली सबसे पहले Indian Air Force के 12 C one thirty J super Hercules एयरक्राफ्टों में लगाया जाएगा। दोस्तों, इसके लिए एयरक्राफ्टों में थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन के साथ साथ इन सिस्टमों को लगाया जाना पॉसिबल है, जबकि दूसरे तरफ Indian Air Force के बड़े आकार के ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट जैसे इल्यूजन 76 और बोइंग बिजनेस जेट जैसे एयरक्राफ्टों में भी इन सिस्टमों को पहले फेज में लगाया जा सकता है, जिन एयरक्राफ्टों को काफी बार इंटरनेशनल एयर स्पेस का इस्तेमाल करना होता है। इसके अलावा सिविल एविएशन सेक्टर में भी ऐसे सिस्टमों का इस्तेमाल का बात 2014 से ही कहा जा रहा है। 2014 में डायरेक्टर जनरल सिविल एविएशन के तरफ से भी इन सिस्टमों को लेके एक डिटेल नोट का इंक्वायरी किया गया था, ताकि इन सिस्टमों को सिविल एविएशन के एयरक्राफ्टों में भी इस्तेमाल करने का तरीका ढूंढा जा सके। दोस्तों, ये जो सैटेलाइट ट्रैकिंग सिस्टम होता है ये कई सारे देशों के एयरक्राफ्टों में ऑलरेडी इस्तेमाल हो रहा है और ऐसे सिस्टम एयरक्राफ्टों के लाइव ट्रैकिंग कर सकता है और एयरक्राफ्टों के पाथ और एयरक्राफ्ट कैसे ट्रैवल कर रहा है उसका पूरा जानकारी दे सकता है। दुर्घटना के सिचुएशन को टालने में भी ऐसे इक्विपमेंट काफी हद तक इस्तेमाल किया जा सकता है, जबकि कोई दुर्घटना जैसे सिचुएशन में इन सिस्टमों के मदद से रैपिड रिस्पॉन्स करना काफी आसान होता है। दोस्तों, ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों को अपग्रेड करने के साथ साथ एंटी एयरक्राफ्ट हथियारों को भी इंडियन आर्म फोर्सेस की तरफ से अपग्रेड किया जा रहा है। हाल ही में 15 जनवरी के दिन आर्मी डे परेड के मौके में इंडियन आर्मी में इस्तेमाल होने वाले सोवियत जमाने के tracked anti aircraft gun Z S U twenty three four Shilka mobile air defence system का एक अपग्रेडेड वर्जन दुनिया के सामने लाया गया। दोस्तों, ये जो नया अपग्रेडेड वर्जन को दुनिया के सामने लाया गया है ये टोटली मॉडिफाइड है और पहले के सिस्टम के तुलना में काफी ज्यादा इफेक्टिव है। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि सिल्का सिस्टम असल में P D seventy six light tank के चेसिस के ऊपर निर्मित एक self propel anti aircraft gun system है, जिसमें चार ट्वेंटी थ्री मिलीमीटर के ऑटोमेटेड फायरिंग कैनन है। दोस्तों, ये कैनन के मदद से करीबन ढाई किलोमीटर दूर तक दुश्मन के एयरक्राफ्टों को मार गिराया जा सकता है। इंडियन आर्मी में इसे पॉइंट एयर डिफेंस के तहत इस्तेमाल किया जाता है, जबकि ये कैनन के पास पर मिनट पर बैरल में 800 से 1000 राउंड फायरिंग कैपेबिलिटी है। सिल्का गन सिस्टमों में राउंड एमुनेशन स्टोर किया जा सकता है, जो 40 बॉक्स मैगजीन में स्टोर होता है। दोस्तों, इसमें जो PT 76 के चैसिस का इस्तेमाल किया गया है, इसके मदद से ये करीबन 50 किलोमीटर स्पीड से दौड़ सकता है, साथ में साढ़े चार सौ किलोमीटर तक ट्रैवल भी कर सकता है। इसके पीछे आरपीके टू नामक एक सर्च राडार का इस्तेमाल किया गया है, जो दुश्मन के एयरक्राफ्टों को 20 किलोमीटर दूर से ट्रैक कर सकता है और एयरक्राफ्टों के ऑल्टीट्यूड, एंगल और पाथ बिहेवियर को ट्रैक करने के साथ साथ ये गन को ऑटोमेटेड टारगेटिंग पोजीशन में भी ला सकता है। सिल्का गन सिस्टमों में इस्तेमाल होने वाले एक या दो गन के मदद से ही दुश्मन के एयरक्राफ्टों को मार गिराया जा सकता है। पर यह नया अपग्रेडेड वर्जन को और उन्नत बनाया गया है और इसमें मदद किया गया है भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड द्वारा। दोस्तों, अपग्रेडेड वर्जन में नया फीचर्स के हिसाब से जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है इसका नया three D active phase radar, जिसे पुराने रडार को रिप्लेस करके लगाया गया है। अपग्रेडेड सिल्का सिस्टम काफी ज्यादा इफेक्टिव है और ये दिन रात दोनों सिचुएशन में ही लड़ाई कर सकता है, जबकि इसमें नया इलेक्ट्रॉनिक काउंटर मेजर सिस्टम लगाया गया है जो नया जनरेशन के एनवायरनमेंट में भी काम कर सके। इसके अलावा नया सिल्का सिस्टम में मल्टीपल ट्रैकिंग सिस्टम भी लगाया गया है ताकि ये एक ही समय में एक से अधिक टारगेट को ट्रैक कर पाए। इसके अलावा यूजर फ्रेंडली क्रू के इस्तेमाल के इक्विपमेंटों को भी लगाया गया है, जैसे कि बड़े आकार के डिस्प्ले और यूजर फ्रेंडली ऑपरेटिंग सिस्टम। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं Tejas aircraft के नया अपडेट। हाल ही में 83 Tejas aircraft खरीदने के अप्रूवल के बाद कई बार ये भी जताया जा चुका है कि कई सारे देश Tejas aircraft को खरीदने के लिए इंटरेस्ट है। और दोस्तों, इस बार Hindustan Aeronautics Limited के Chairman डॉक्टर R Madhavan के तरफ से भी जताया गया कि कुछ कंट्री Tejas aircraft को लेके इंटरेस्टेड है। रविवार के दिन डॉक्टर R Madhavan के तरफ से कई सारे सवालों के जवाब दिया गया और कुछ नया बातों का भी खुलासा किया गया। डॉक्टर R Madhavan के बयान के मुताबिक संभावित आने वाले कुछ सालों के अंदर Tejas aircraft के पहले एक्सपोर्ट ऑर्डर भी मिल सकता है। डॉक्टर R Madhavan के तरफ से Tejas एयरक्राफ्टों के खूबियों के बारे में बताते हुए इसे दुनिया के अन्य single engine light weight fighter एयरक्राफ्टों के साथ कंपेयर भी किया गया और पाकिस्तान जैसे देश में इस्तेमाल होने वाले चाइनीज मेड JF-17 के साथ इसे कंपेयर करते हुए उनके तरफ से कहा गया कि मार्क वन ए aircraft JF-17 की तुलना में कई सारे मामलों में काफी उन्नत है। खास करके एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले आधुनिक और पावरफुल इंजन, आधुनिक रडार, electronic warfare suit और टेक्नोलॉजिकली बेटर इक्विपमेंट। इवन उनके द्वारा यह भी बताया गया है कि इस कैटेगरी के अन्य एयरक्राफ्टों की तुलना में Tejas में जो डिफरेंस है वो है air to air refuelling capability. दोस्तों, एयरक्राफ्टों के प्राइस को लेकर भी डॉक्टर R Madhavan की तरफ से कहा गया कि Tejas एयरक्राफ्टों के प्राइस लगभग पच्चीस हजार करोड़ रुपया है, जबकि अप्रूवल कॉस्ट में करीबन ग्यारह हजार करोड़ रुपया ग्राउंड सपोर्ट इक्विपमेंट और अन्य इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि बेस के इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे प्रोजेक्टों में शामिल है। इसके अलावा सात हजार करोड़ रुपया बेसिक कस्टम ड्यूटी और जीएसटी के मद के हिसाब से इस्तेमाल किया जा रहा है। उन्होंने अपने बयान में यह भी बताया कि डेवलपमेंट और डिजाइन कॉस्ट के हिसाब से एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी को ढाई हज़ार करोड़ रुपया चुकाया गया है, जबकि 2250 करोड़ रुपया फॉरेन करेंसी एक्सचेंज रेट है। और उनके बयान के मुताबिक जो Tejas aircraft के फाइटर वर्जन है, उसका कीमत 309 करोड़ रुपया पर यूनिट और ट्रेनर वर्जन का कीमत 280 करोड़ रुपया पर यूनिट है। दोस्तों, Tejas aircraft के डील के ऊपर हस्ताक्षर होने के बाद तीन साल के अंदर एयरक्राफ्टों के लिए बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर, ग्राउंड फैसिलिटीज़ निर्माण भी करना है और पहले एयरक्राफ्ट का डिलीवरी भी देना है। मतलब 2024 के मार्च महीने तक संभावित इन 83 Tejas एयरक्राफ्टों में से पहला एयरक्राफ्टों का डिलीवरी संभव है। जबकि डॉक्टर R Madhavan की तरफ़ से यह भी बताया गया है कि एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन कैपेबिलिटी को भी मज़बूत किया जा रहा है और संभावित 2025 से Hindustan Aeronautics Limited 16 aircraft per year के रेट से Tejas एयरक्राफ्टों को निर्माण करेगा। दोस्तों, एक्सपोर्ट के ऊपर सवाल पूछने पे उनके तरफ़ से यह भी कहा गया है कि फ़िलहाल Tejas एयरक्राफ्टों का जो प्रोडक्शन लाइन है वो डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए है और ज़रूरत पड़ने पे और भी प्रोडक्शन लाइनों को बनाया जा सकता है ताकि ज़रूरत के मुताबिक एयरक्राफ्टों का डिलीवरी किया जा पाए। दोस्तों, Indian Air Force द्वारा ऑलरेडी 40 Tejas एयरक्राफ्टों का ऑर्डर दिया जा चुका है, जिनमें 16 आईओसी कैटेगरी के, 16 एफओसी कैटेगरी के और 8 ट्रेनर aircraft है। जबकि डॉक्टर R Madhavan की तरफ़ से Tejas एयरक्राफ्टों के आत्मनिर्भर भारत और मेक इन इंडिया में महत्व के बारे में भी कई सारे इन्फॉर्मेशन दिया गया है। उनके मुताबिक Tejas एयरक्राफ्टों को मैन्युफैक्चर और Tejas एयरक्राफ्टों के कंपोनेंटों को मैन्युफैक्चर करने के लिए करंटली पाँच से भी अधिक एंटरप्राइजेस शामिल है, जबकि इसे बढ़ा के 600 से साढ़े छह सौ तक करने का इरादा रखा जा रहा है, जो एक महत्वपूर्ण इकोसिस्टम को बना पाए। और गवर्नमेंट की तरफ़ से भी डोमेस्टिक डिफेंस इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग में भी काफ़ी महत्व दिया जा रहा है और करीबन 25 बिलियन डॉलर के डोमेस्टिक इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर करने का इरादा 2025 तक रखा जा रहा है। और दोस्तों, इसके लिए कई सारे महत्वपूर्ण डिसीज़न भी लिया जा चुका है, जिनमें डोमेस्टिक प्रोड्यूस्ड हथियारों का महत्व देने का बात भी कहा गया है और साथ में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को भी पहले के तुलना में और ज़्यादा बढ़ाया गया है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।